T20 world cup के लिए जिस टीम का चयन किया गया है, उसमें से कुछ खिलाड़ी अंदर से क्या हो गए हैं राहुल जी?
खत्म।
अगर इनको एक रन को दो रन में तब्दील करने को कहा जाए तो नहीं कर सकते। कुछ ऐसे बुढ़े खिलाड़ी हैं जो ज्यादा भाग कर रन लेते हैं तो इनकी आंखें निकलकर बाउंड्री के बाहर चली जाएगी। लगता है चयनकर्ताओं ने फ्रैंक किया है भारतीय क्रिकेट प्रशंसकों के साथ, क्योंकि जिनको भारतीय टी टीम में जगह नहीं मिलनी चाहिए थी, जून में होने वाले टी विश्व कप के लिए वही तो कप्तान और उपकप्तान बनाए गए हैं। जब मुंबई इंडियंस को जीत के लिए मात्र 170 रन बनाने थे, तब ओपनिंग करते हुए भारतीय कप्तान rohit sharma ने 12 गेंद पर 11 रन बनाए। वहीं टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए भारतीय टीम के उपकप्तान हार्दिक पांड्या ने तीन गेंद पर एक रन बनाए। मुंबई इंडियंस अगर इस साल इतनी खराब स्थिति में है तो इसके जिम्मेदार उनके ओपनर बल्लेबाज भी है, क्योंकि शुरुआती मैचों को छोड़ दिया जाए तो अब पिछले कुछ मैचों से ज्यादातर मौकों पर ईशान किशन और rohit sharma काफी धीमी शुरुआत करते हुए नजर आ रहे हैं। rohit sharma तो टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 वाले मोड में आ चुके हैं और अब तो डर लगने लगा है कि ऐसे ही जिम्मेदारी से भरपूर शुरुआत वह टीम इंडिया को टी ट्वेंटी विश्व कप में देने लगे, जैसे कि पिछले टी ट्वेंटी विश्व कप में दे रहे थे, तो बहुत मुश्किल होने वाली है। बड़ा अजीब लगता है कि rohit sharma टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए भारतीय टीम के कप्तान हैं और हार्दिक पांड्या उपकप्तान है। करंट फॉर्म को देखा जाए तो हार्दिक की टीम में जगह नहीं बनती और rohit sharma के पिछले टी ट्वेंटी विश्व कप में किए गए प्रदर्शन के आधार पर इनकी भी टीम में जगह नहीं बनती है। जब दिनेश कार्तिक और केएल राहुल को पिछले टी ट्वेंटी विश्व कप में किए गए खराब प्रदर्शन के आधार पर बाहर किया जा सकता है, तो rohit sharma में ऐसा कौन सा बदलाव आ गया है कि उनकी भारतीय टीम में वापसी करा दी गई। जब भारतीय टीम के कप्तान और उपकप्तान ipl जैसे टूर्नामेंट में इस साल अपनी टीम को चैंपियन नहीं बना पा रहे हैं, तो इनसे यह उम्मीद रखना कि ये भारतीय टीम को विश्व चैंपियन बना देंगे गलत है। कप्तान उपकप्तान को छोड़िए, virat kohli, Rishabh Pant भी अपनी अपनी टीम को अंक तालिका में शीर्ष चार में अभी तक नहीं पहुंचा सके हैं और वह भी भारतीय टीम में हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप जैसे बड़े और कठिन टूर्नामेंट से आसान टूर्नामेंट ipl में तो ये अपनी अपनी टीमों को प्लेऑफ तक नहीं पहुंचाते दिख रहे हैं और इनको जिम्मेदारी दी गई है भारतीय टीम को विश्व चैंपियन बनाने की।